आज के इस वीडियो में मैं आपको उत्तल दर्पण के कोई तीन उपयोग बताऊंगा। दो उपयोग तो आप जानते ही हैं, लेकिन परीक्षा में कभी-कभी पूछ लेता कि तीन उपयोग बताइए, तो बहुत ही सिंपल है, देख लीजिए। सबसे पहला उपयोग आपने देखा होगा कि जो हमारी मोटरसाइकिल होती है, ठीक है, हमारी जो बाइक है, उसमें जो कांच लगा होता है, वहाँ जो दर्पण है वो दर्पण वास्तव में आपका उत्तल दर्पण ही है। वो साइड मिरर जिसे हम बोलते हैं, उसका उपयोग क्यों करते हैं? क्योंकि जो पीछे आने वाले वाहन हैं वहाँ हमें दूर के वाहन भी थोड़े पास नज़र आते हैं और स्पष्ट रूप से दिखाई दे देते हैं। इसलिए वाहनों के पीछे का दृश्य देखने के लिए उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है। तो पहला पॉइंट यही बन जाएगा आपका, ठीक है, वाहनों के पश्च दृश्य दर्पणों के रूप में। जो छपाई के छोटे-छोटे अक्षर होते हैं ना, उनको पढ़ने के लिए भी उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तीसरा जो है, आपने लाइट जरूर देखी होगी सड़कों पर, ठीक है, कुछ इस तरह की लाइट आपको देखने को मिली होगी। और ये जो लाइट है इनमें लैंप लगे होते हैं, यानी कि रोशनी के लिए लैंप रहते हैं। अब आपने देखा होगा उन लैंपों की जो रोशनी होती है वो कहीं दूर तक फैली हुई रहती है। यह बाज़ारों में आपने देखा होगा, ये सड़कों पर देखा होगा, ठीक है, गलियों में देखा होगा, चौराहों पर देखा होगा। ये जो लैंप लगे, इन लैंपों में भी उत्तल दर्पण का उपयोग करते हैं। अब क्यों करते हैं? कारण ये है कि इन लैंपों के ऊपर लगा रहता है हमारा उत्तल दर्पण, और जैसे ही उत्तल दर्पण लगा रहता है तो प्रकाश जो है उत्तल दर्पण से टकराता है, परिवर्तित होता है और परिवर्तित होकर बहुत ज़्यादा क्षेत्र में फैल जाता है। इसलिए उत्तल दर्पण का उपयोग बाजारों, सड़कों आदि में लगे लैंपों में भी इसका उपयोग किया जाता है। कम से कम समय में मैंने आपको पूरा इसका नॉलेज दे दिया है। तीन उपयोग है यहाँ पर। वाहनों के पीछे के पश्चिम दृश्य दर्पण के रूप में इसका उपयोग करते हैं, छपाई के छोटे-छोटे अक्षरों को पढ़ने में भी इसका उपयोग करते हैं, और उत्तल दर्पण का उपयोग बाजारों, सड़कों आदि में लगे लैंपों में किया जाता है, क्योंकि लैंपों का प्रकाश उत्तल दर्पण से परावर्तित होकर अधिक क्षेत्र तक फैल जाता है। तो ये तीनों का आप अच्छे से स्क्रीनशॉट लीजिएगा। इसी तरह के महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दी है प्लेलिस्ट की, जितने भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं सबको मैं सीरियल बाय सीरियल पढ़ा रहा हूँ। चलिए तो देर किस बात की है, जाकर प्लेलिस्ट को आप जरूर एक बार चेकआउट कर लीजिएगा।